Hello everyone, welcome back to Pranshu and mamma. अगर आप नई नई मदर बनी हैं और आपके ब्रेस्ट में दूध की ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई ज़्यादा है और आपका बेबी उतना दूध पी नहीं पा रहा है और आपके ब्रेस्ट में दूध इकट्ठा होकर दूध की गांठें बनती जा रही हैं, आपको इससे ब्रेस्ट में बहुत दर्द हो रहा है, तो आपको क्या करना है, आज इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं। अगर वीडियो पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आप अभी अभी नई मदर बनी है, आपका बेबी एक से दो महीने का है, तो आपके ब्रेस्ट में दूध ज़्यादा बनता है, आपका बेबी उतना दूध अगर पी नहीं पाता है तो आपको क्या करना है, आपको बेबी को हर दो दो घंटे में ब्रेस्ट फीडिंग ज़रूर करवानी है। अगर बेबी सो जा रहा है आपको उसे जगाकर ब्रेस्ट फीडिंग देनी है, लेकिन आपको हर दो दो घंटे में बेबी को ब्रेस्ट फीडिंग ज़रूर देनी है। इससे क्या होगा कि आपके ब्रेस्ट खाली हो जाएंगे और ब्रेस्ट अगर खाली रहेंगे तो आपके ब्रेस्ट में दूध इकट्ठा नहीं होगा और वो उसमें दूध की गांठें नहीं पड़ेंगी और आपके ब्रेस्ट में पेन नहीं होगा। लेकिन अगर आपके ब्रेस्ट में दूध इकट्ठा हो चुका है और दूध की गांठें पड़ चुकी हैं, आपको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, तो आपको क्या करना है, अगर सर्दियों का मौसम है तो आपको गर्म पानी से अपने ब्रेस्ट में गर्म सेक देनी है। गर्म पानी में थोड़ा नमक डालकर उसमें कपड़े को डिप करके, कपड़े को निचोड़ के आपको तीन से चार बार अपने ब्रेस्ट में गर्म सेक देनी है। इससे आपका जो दूध जमा होकर इकट्ठा होकर दूध की गांठें पड़ गई हैं वो पिघल कर ख़त्म हो जाएंगी और आपको पेन नहीं होगा। लेकिन अगर गर्मी का मौसम है तो आपको क्या करना है, आइस क्यूब लेनी है। आइस क्यूब को किसी नरम कपड़े के अंदर डालकर उससे अपने ब्रेस्ट को तीन से चार बार दिन में सेकना है, ठंडी सेक देनी है। इस ठंडी सेक से आपके जो ब्रेस्ट में दूध की गांठें पड़ चुकी हैं वो पिघल जाएंगी। ऐसा दिन में तीन से चार बार करेंगे तो आपके ब्रेस्ट में जो दूध इकट्ठा होकर जम कर दूध की गांठें पड़ चुकी हैं वो पिघल कर नॉर्मल हो जाएगा और आपको पेन से रिलीफ मिलेगा। बेबी को ब्रेस्ट फीडिंग देने के बाद अगर आपके ब्रेस्ट में दूध बच जाता है तो आप अपने हाथों से हैंड एक्सप्रेस से अपने ब्रेस्ट के दूध को निकाल लीजिए। इससे आपके ब्रेस्ट में दूध नहीं रहेगा तो आपके ब्रेस्ट में दूध की गांठें पड़ने की बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं होगी। जब आप ऐसा करेंगे आपके ब्रेस्ट में दूध नहीं बचेगा तो आपको इस समस्या से नहीं गुजरना पड़ेगा। तो आप अगर आपका बेबी बहुत ज़्यादा छोटा है, आप उसे दो दो घंटे में ब्रेस्ट फीडिंग ज़रूर दीजिए। अगर ब्रेस्ट फीडिंग के बाद भी दूध बचता है उसे आप हैंड एक्सप्रेस से बाहर निकालिए। और अगर आपको ब्रेस्ट में गांठें पड़ चुकी है, दूध जमा हो चुका है, तो आप उसे हॉट फर्मेंटेशन या फिर ठंडी सेक के द्वारा अपने ब्रेस्ट को दिन में तीन से चार बार अगर आप ऐसे सेक देंगे तो आपको इस समस्या से निजात मिल जाएगी। तो वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you.